हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल Market Gyan में। आज हम इस वीडियो में बात करने वाले हैं IRFC के बारे में। कल यहाँ पे IRFC का आपको क्वार्टर वन का जो रिजल्ट है वो देखने को मिला और जो रिजल्ट आया वो काफ़ी ज़्यादा इम्प्रेसिव नज़र आया। क्या सच में आपको कोई कॉर्पोरेट एक्शन देखने को मिला? क्या कंपनी ने आपको डिविडेंड, बोनस या फिर स्प्लिट कुछ दिखाया है? इन सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे और अच्छे रिजल्ट के बाद भी यहाँ पे आपको शेयर में गिरावट का माहौल क्यों देखने को मिल रहा है वो भी हम यहाँ पे डिस्कस करने वाले हैं। साथ के साथ आप मेरा प्राइवेट Telegram channel तो ज्वाइन कर ही सकते हो। आज भी मैंने वहाँ पे आपको तीन से चार कॉल्स शेयर की हैं शॉर्ट टर्म के हिसाब से, जिनके एग्जीक्यूशन के चांसेस पूरे नज़र आते हैं। तो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कराई हुई है, जाके आप वहां से ज्वाइन कर सकते हो और बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट आपके लिए ये मैंने प्रोवाइड कराया हुआ है। सबसे पहले यहाँ पे बात कर लेते हैं आज के मार्केट सिनेरियो में, सो that हमें कॉन्टेक्स्ट मिल जाएगा कि आखिर हमारा डिस्कशन किस मोड में जा रहा है। यहाँ पे अगर आप देखोगे तो मार्केट में आज आपको एक अच्छी खासी तेजी देखने को मिल रही है, यानी कि सेंसेक्स में 500 पॉइंट्स का अपसाइड मूवमेंट, निफ्टी 50 में 121 पॉइंट्स का मूवमेंट, निफ्टी बैंक में तो गजब की तेजी है 570 पॉइंट्स का मूवमेंट, निफ्टी मिड कैप में 261 पॉइंट्स का अपसाइड मूवमेंट। तो वहीं अगर आप कुछ स्टॉक्स देखोगे जिनमें आज के दिन अच्छी रैली नजर आती है, IGL, Mahanagar gas, Cummins, Aditya Birla fashion, जिसमें साढ़े पाँच परसेंट से लेके साढ़े सात परसेंट तक का अपसाइड मूवमेंट आपको देखने को मिल रहा है। तो वहीं Abbott India, PVR, GNFC, Tata consumer product, इनमें दो परसेंट से लेके चार परसेंट के आसपास की गिरावट आज के दिन में आपको यहाँ पे नजर आती है। IRFC का भी सिनेरियो हम यहाँ पे देखेंगे, उससे पहले जल्दी से नज़र डालते हैं कि आखिर कंपनी ने रिजल्ट क्या दिखाया है। सबसे पहले मैं आपको दिखाता हूं कि आखिर जो कंपनी की इनकम है वो कैसी रही है। यहाँ पे आपको तीन चीज़ें देखने को मिल रही है, 30 जून 2022 यानी कि, अ, जो लास्ट क्वार्टर इसका रिजल्ट, फिर मार्च क्वार्टर का यहाँ पे देखने को मिल रहा है और फिर जून क्वार्टर लास्ट ईयर का। तो सबसे पहले इनकम देखते हैं। इनकम आपको यहाँ पे देखने को मिल रही है 56,274, ठीक है। अब यहाँ पे जो अमाउंट है वो मिलियन में नज़र आता है, तो मैं केवल आपको यहाँ पे फिगर बताऊंगा। तो 56,274 का इस बार का इनकम का डेटा है, जो कि पिछली बार 59,328 था, यानी कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे कंपनी की जो इनकम है वो डेफिनेटली कम होते हुए नजर आई है। लेकिन ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो 45,816 थी वो इस बारी 56,274 हो गई, यानी कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे डेफिनेटली कंपनी ने अपनी इनकम को बढ़ाया है। प्लस पॉइंट नेगेटिव पॉइंट दोनों चीज़, यानी कि क्यू ऑन क्यू बेसिस पे कम हुआ है, वाई ऑन वाई बेसिस पे इंक्रीज हुआ है। अब एक्सपेंसेस के बारे में बात कर लेते हैं। एक्सपेंसेस 39,658 इस बारी के लास्ट क्वार्टर के 44,399। तो ये एक अच्छी चीज़ हुई है कि यहाँ पे अगर इनकम कम हुई है तो साथ के साथ एक्सपेंसेस भी कम हुए हैं, ये एक अच्छी चीज़ निकल के आती है। और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे भी यहाँ पे आप देखोगे तो 30,796 था, जो कि वैल्यू अब बढ़कर 39,658 हो गया है। यानी कि अगर आप देखोगे तो expenses year on year basis पे बढ़े हैं, लेकिन उतने ज़्यादा नहीं बढ़े हैं। तो ओवरऑल एक्सपेंसेस पे अच्छा कंट्रोल किया है कंपनी ने यहाँ पर। तो ये बात होगी हमारी इनकम और एक्सपेंसेस की। अब हम यहाँ पे बात करेंगे कि आखिर कंपनी को जो प्रॉफिट है, यानी कि प्रॉफिट फॉर द पीरियड कितना हुआ है। प्रॉफिट का फिगर यहाँ पे निकल के आता है 16,615, जो कि लास्ट क्वार्टर में था 14,924। इवन दो इनकम कम हुई है, लेकिन कंपनी ने अपनी प्रॉफिटेबिलिटी पर काफ़ी काम किया है और प्रॉफिटेबिलिटी इंक्रीज होते हुए नजर आई है। 14,924 से बढ़कर 16,615 हुई है। और अगर आप देखोगे तो सेम क्वार्टर लास्ट ईयर में ये फिगर आपको 15,019 देखने को मिल रहा था, यानी कि जो प्रॉफिटेबिलिटी है वो आपको ईयर ऑन ईयर बेसिस और क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस दोनों ही बेसिस पर इंक्रीज होती हुई नजर आई है। साथ के साथ आप यहाँ पे ईपीएस भी देख ही पा रहे होगे कि आपको क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस और ईयर ऑन ईयर बेसिस पे बढ़ता हुआ नजर आ रहा है। तो ये जो रिजल्ट आया है काफ़ी ज़्यादा सही नज़र आता है, डिसेंट नज़र आता है कि कंपनी की जो इनकम है वो उतनी नहीं हो पाई, रेवेन्यू उतना नहीं हो पाया, लेकिन फिर भी कंपनी ने अपनी प्रॉफिटेबिलिटी को इंक्रीज कर दिया। तो ये एक अच्छा पॉइंट। और साथ के साथ मैं आपको ये भी बता दूं, कंपनी ने कोई भी कॉर्पोरेट एक्शन यहाँ पे अनाउंस नहीं किया है, ना ही कोई डिविडेंड, ना ही कोई बोनस, ना ही कोई स्प्लिट। बोनस और स्प्लिट का तो मैंने आपको पहले से बता ही दिया था कि नहीं मिलेगा, लेकिन डिविडेंड के चांसेस थे, लेकिन वो भी कंपनी ने इस बारी नहीं दिया। मेरे लिए ये एक सबसे बड़ा नेगेटिव पॉइंट निकल के आता है। आपके अकॉर्डिंग इस पर्टिकुलर रिजल्ट में क्या दिक्कत है, क्या अच्छी चीज़ है, वो आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए। तो ये तो बात होगी ओवरऑल क्वार्टर वन के रिजल्ट के बारे में। अब आज जब मार्केट ओपन हुआ तो क्या सिनेरियो चल रहा है, तो आप यहाँ पर देख पाओगे कि जो IRFC है वो आज के दिन आपको गिरावट दिखाती हुई नजर आ रही है, यानी कि 0.70 हो सकता है क्लोजिंग टाइम पे एक परसेंट के आसपास भी पहुंच जाए। इक्कीस रुपये बीस पैसे पर आपको ये जो शेयर है वो आज के दिन ट्रेड करते हुए नजर आ रहा है, यानी कि अच्छे रिजल्ट होने के बाद भी आपको यहाँ पे गिरावट देखने को मिल रही है। और सेम सिनेरियो आपको IRCTC में भी देखने को मिल रहा है। पिछले पाँच दिनों में वन पॉइंट वन सेवन परसेंट की गिरावट आपको IRFC में देखने को मिल रही है, यानी कि पिछले पाँच दिनों का भी सिनेरियो आपका इसका नेगेटिव ही देखने को मिल रहा है। तो डेफिनेटली शेयर के रिटर्न प्रोफाइल तो हमें पता ही है, पिछला एक महीना ठीक गया था, वो भी क्यों, क्योंकि इसमें ऑलरेडी बहुत बड़ी गिरावट हो गई थी और वहाँ से थोड़ी सी रिकवरी हुई तो आपको यहाँ पे ये पाँच परसेंट का रिटर्न जो है वो देखने को मिल गया था। अदरवाइज कंपनी ने आज तक अपने शेयर होल्डर को कोई भी अच्छे रिटर्न्स नहीं दिए हैं। मैं आपको डायरेक्टली जो एनएसई का डेटा है वो दिखा देता हूँ। सेलिंग क्वांटिटी अगर आप यहाँ पर देखोगे 30 लाख के आसपास है, बाइंग केवल और केवल 10 लाख, यानी कि वॉल्यूम नहीं है शेयर में, वो हम सभी को पता है, लेकिन जितना भी वॉल्यूम है उसमें भी सेलिंग प्रेशर ही ज़्यादा है, लोग इससे एग्जिट ही कर रहे हैं, क्योंकि अब लोगों को यहाँ पे पूरी तरीके से विश्वास हो चुका है कि ये शेयर यहाँ से मूवमेंट नहीं दिखाएगा, ये शेयर आपको 20 से 21 रुपए के आसपास ही ट्रेड करते हुए नजर आएगा। इसी वजह से लोग इसमें से एग्जिट कर रहे हैं और यहाँ से पैसा निकाल के कोई दूसरे स्टॉक में निवेश कर रहे हैं। साथ के साथ आप यहाँ पे डिलीवरी परसेंटेज देखोगे तो करीबन 58 परसेंटेज के आसपास नज़र आता है, जो कि जिसने भी 10 लाख के आसपास जो बाइंग कर रहे हैं उसमें 5 लाख लोग आपको अपने पोर्टफोलियो में इसको इंक्लूड करते हुए नजर आ रहे हैं। क्योंकि अगर आप यहाँ पे देखोगे तो IRFC में ट्रेडिंग जैसा भी कोई सिनेरियो नहीं है, या तो कोई बड़ा मूवमेंट आए तो तो समझ में आए, लेकिन इसमें तो कोई मूवमेंट आते ही नहीं, तो लोग इसमें ट्रेडिंग भी नहीं करते हैं। लेकिन फिर भी अगर आप यहाँ पर देखो तो ओवरऑल फंडामेंटल्स अच्छे नज़र आते हैं, फाइनेंशियल्स अच्छे नज़र आते हैं, कंपनी की जो फोरकास्टिंग एंड रेटिंग है एनालिस्ट की तरफ से वो भी अच्छी ही नज़र आती है। अभी भी 100% लोग यहाँ पे रिकमेंड कर रहे हैं कि आपको बाइंग करनी चाहिए। डेटा मैं पुराना भी आपको दिखाऊं तो उसमें भी आपको कोई भी दिक्कत नज़र नहीं आती, चाहे रेवेन्यू के बारे में बात करो, प्रॉफिटेबिलिटी के बारे में बात करो, तो डेफिनेटली चीज़ें काफ़ी सही हैं। लेकिन मेजर और सबसे बड़ी जो नेगेटिव सिनेरियो है वो शेयर होल्डिंग पैटर्न मैं बहुत बारी आपको बता चुका हूँ, इस पर ज़्यादा डिस्कशन करने का मतलब बनता नहीं है। आप मुझे कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइए कि क्या IRFC यहाँ से बढ़ेगा या फिर हमेशा इतना ही घूमता रहेगा। वीडियो अच्छी लगी हो लाइक करिएगा, चैनल पर फर्स्ट टाइम विजिट करो सब्सक्राइब जरूर कर दीजिएगा और प्राइवेट Telegram channel तो फ्री ऑफ कॉस्ट आप ज्वाइन कर ही सकते हो, लिंक प्रोवाइड कराई हुई है। धन्यवाद।